हे नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग दोस्तों आप सभी का सुखत है और एक्साइटिंग वीडियो में आज की वीडियो बहुत अमेजिंग होने वाली है हच की वीडियो में मेरे को बहुत ज्यादा कमेंट्स आये थे और लोग बोल रहे थे कि प्रिंस iOS 14 तो आ गया लेकि तो वैसे तो बहुत सिंपल तरीका है आप लोग को सिर्फ एक बीटा प्रोफाइल डाउन्रोड करनी है उसके बाद आपको OTA अपडेट मिल जाएगा जैसे ही आपको नॉर्मल अपडेट मिलते हैं फिर भी मैं आप लोग को इस वीडियो में मैं बता दूँँआ टेंशन म बात नहीं है तो दोस्तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और आप लोग अपना आइफोन 6S, आइफोन SE 1st जनरेशन आइफोन 6S Plus 7 बेसिकली 6S के बाद से जिसमें Apple A9 चिप है उसके बाद से आप अपने सारे आइफोन अपग्रेड कर सकते हो iOS 14 प सकते हो यह लेकिन अगर आप चाहों इन्हें iTunes से इंस्टॉल करना तो आप iTunes से इंस्टॉल कर सकते हो तो इनका IPSW वर्जिन भी डाउनलोड कर सकते हो जिसे आप बाद में फ्लैश कर पाएंगे अपने कंप्यूटर में मैं आपको रेक्यमेंड करूंगा इन्हें इंस्टॉल नहीं होता है Erase तो यहां से इसे डाउनलोड कर लेना जैसे मैं iPad OS 14 को डाउनलोड करूंगा तो डाउनलोड पर क्लिक करूंगा डाउनलोड एनिवेज आपको वार्निंग देगा कि यह बीटा है बग्स वगरा होंगे कोई टेंशन वाली बात नहीं हमें सबको पता है वो च उसको इंस्टॉल पर क्लिक करना है अपना passcode डाल डाल दी जिए जो भी आपका passcode है ओ मैं ही भूल्या, ओके तो change कर देते हैं तो देख सकते हो इसे क्योंकि आपने profile install करी है उसके बाद दिख रहा है तो public beta है आप इसे download कर सकते हो अपनी storage वगेज़ चेक कर देना मेरे iPad में अभी उतनी storage नहीं है तो मैं free करने के बाद इसे install कर पाऊ हुआ तो आप एक बार profile install कर लेंगे तो हर बार check कर रहेंगे software update में तो आपको iOS 14 का public beta का update देख जाएगा 3.5GB से उपर का update है 3.65GB का तो आप इसे install कर सकते है और आपका जो device है वो iPad OS 14 पे update हो जाएगा same goes for iPhone iPhone पे भी same यही method करना है बस iPhone OS यानि कि iOS 14 का आपको download करनी पड़ेगी profile इस case में हमने iPad OS की profile download करी थी तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कितना simple था update OTA के थूरू आ जाता है बस आपको beta profile download करनी है अगर आपको अपना iPhone अपडेट करना है तो आप लोग iPhone वाली beta profile download कर सकते हो अगर iPad अपडेट करना है तो iPad OS 14 वाली beta profile download कर सकते हो अगर watch OS अपडेट करना है तो अपनी watch OS वाली beta profile download कर सकते हो basically जो device update करना है उसकी beta profile download कर लो वैसे मैं आपको recommend करूँ हूँ कि अभी कुछ दिन रुख जाओ एक महीना रुख जाओ एक महीने के बाद stable update आजएगा वैसे stable तो नहीं होगा लेकिन इस वाले से जादा stable होगा जो अभी आप install करोगे लेकिन आपसे रुखा नहीं जा रहा है iOS 14 है इतना amazing तो आप अभी भी try कर सकते हो वैसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे है तो वीडियो को like कर देना चैनल को करता सब्सक्राइब भाई का चैनल है यार सब्सक्राइब कर देना मैं आप सब्सक्राइब कर देना नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए टेक केर जय हिंद वंदे मातरम बाई बाई